देश जहां भारतीय बिना वीसा के जा सकते हैं। नंबर एक, फिजी। अगर आप फिजी घूमने के लिए जाना चाहते हैं तो बता दें कि यहां जाने के लिए भारतीयों को किसी को वीजा प्राप्त करने की आवश्यकता नहीं होती है। अगर आपके पास एक वैध पासपोर्ट है तो आप चार महीने तक यहां रह सकते हैं। एक सुंदर द्वीप देश है जहां पर वनस्पति और वन्यजीव काफी मात्रा में है। इस राष्ट्र की अर्थव्यवस्था भी फलती फूलती है और इस देश में पर्यटन उद्योग भी काफी संपन्न है। फिजी में उष्णकटिबंधीय जलवायु पाई जाती है, जिसकी वजह से यहां मौसम पूरे वर्ष एक जैसा रहता है। नंबर दो, मॉरिशस। भारतीय पर्यटक बिना किसी वीजा के इस देश की यात्रा कर सकते हैं और अधिकतम साठ दिनों तक यहां रह सकते हैं। हिंद महासागर में एक द्वीप देश है जहां विभिन्न जातीय और धार्मिक समुदायों के लोग रहते हैं। मॉरिशस सफेद रेतीले समुद्र तटों से घिरा एक बहुत खूबसूरत देश है, जो दुनिया के सबसे व्यापक प्रवाल भित्तियों में से एक है। इस देश में उष्णकटिबंधीय जलवायु है और यहां वनस्पतियों और जीवों की दुर्लभ प्रजातियां पाई जाती है। मॉरिशस की प्राकृतिक सुंदरता की वजह से यहां हर साल भारी संख्या में पर्यटक जाते हैं। नंबर तीन, जमैका। भारतीय पर्यटक आसानी से जमैका की सैर कर सकते हैं और यहां आने के लिए उन्हें वीजा की आवश्यकता नहीं होती। बिना वीजा के भारतीय जमैका में चौदह दिन रह सकते हैं। एक और कैरिबियन द्वीप देश है जो कैरिबियन समुद्र में चौथा सबसे बड़ा है। इस देश में आर्द्र और गर्म जलवायु पाई जाती है जो ऊंचाई के अनुसार बदलती रहती है। जमैका भी पर्यटकों के लिए काफी अच्छा देश है। यहाँ की जलवायु उष्णकटिबंधीय है। नंबर चार, मकाऊ एशिया महाद्वीप का एक ऐसा देश है जो यूएस के लास वेगास के बराबर है। यह देश कभी पुर्तगालियों का उपनिवेश था, लेकिन आज इस देश में चीनी संप्रभुता है। यह देश समुद्री तट पर स्थित ऐसा देश है जो अपने कैसिनो और होटलों के लिए काफी फेमस है। भारतीय पर्यटक मकाऊ में बिना किसी वीजा के यात्रा कर सकते हैं और अधिकतम तीस दिनों तक यहां रह सकते हैं। नंबर पांच, इक्वाडोर। दक्षिण अमेरिकी तट स्थित एक ऐसा सुंदर देश है जहां स्पेनिश बोली जाती है। इक्वाडोर एक प्राकृतिक सुंदरता है और दुनिया की सबसे विविध जैव विविधता वाला देश है। जो प्रकृति में होने का आनंद लेना चाहते हैं तो यह देश उनके लिए सबसे अच्छा पर्यटक स्थल है। भारतीय नागरिकों को इक्वाडोर की यात्रा से पहले वीजा की जरूरत नहीं पड़ी रहती, लेकिन अगर आपके पास पासपोर्ट है तो यहां पहुंचने पर आपको परमिट दिया जाता है जो नब्बे दिनों तक वैध है। नंबर छह, डोमिनिका एक कैरिबियाई द्वीप देश है जिसकी अर्थव्यवस्था पर्यटन और कृषि पर काफी निर्भर है। डोमिनिका का नाम खूबसूरत पर्यटन स्थलों की लिस्ट में शामिल है क्योंकि यहां पर कई पहाड़, वर्षावन, झील, नदियां, राष्ट्रीय उद्यान है। इसके साथ ही डोमिनिका में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा गर्म पानी का झरना बॉइलिंग लेक काफी फेमस है। अगर आप भारतीय हैं तो आप हवाई या सड़क मार्ग से इस देश की यात्रा कर सकते हैं। इस देश में आने वाले पर्यटक यहां की जीवंत संस्कृति का हिस्सा बन सकते हैं और समुद्र तटों पर लंबी सैर कर सकते हैं या जंगल सफारी पर जा सकते हैं। बता दें कि यहां जाने के लिए भारतीयों को पर्यटक वीजा की आवश्यकता नहीं होती है और यहां उन्हें अधिकतम नब्बे दिनों तक रहने की अनुमति है।